रामनगरी अयोध्या में 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा का आयोजन किया जाएगा। प्राण प्रतिष्ठा से पहले ही जनकपुरी को दुल्हन की तरह सजाया गया है। प्राण प्रतिष्ठा से पहले ही अयोध्या में राम भक्तों का जमावड़ा लग रहा है। कड़ाके की ठंड के बीच भी श्रद्धालु राम भक्ति में लीन नजर आ रहे हैं। अयोध्या मंगेशकर चौराहे से लेकर तकरीबन 10 किलोमीटर दूर तक वॉल पेंटिंग, लाइटिंग, साफ सफाई की अधिक से अधिक ध्यान में रखा गया है। पत्थरों पर नक्काशी की गई है। बता दें कि श्री रामलला के मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा का अनुष्ठान प्रारंभ हो गया है, जो कि 21 जनवरी तक चलेंगे।
इस समय हम राम की नगरी अयोध्या में हैं। अयोध्या जो कि बहुत दिनों से चर्चाओं में था कि राम की मंदिर कब बनेगी, कब बनेगी, और राम की मंदिर अब बन के तैयार हो चुकी है, जिसमें कि आप देख सकते हैं जो रोड के किनारे बाउंड्री वॉल बनाए गए हैं वो किस तरह से पेंटिंग की गई है, किस तरह से नक्काशी किया गया है। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि ये देखिए किस तरह से इन दीवारों पे और बनाए गए हैं, वॉल पेंटिंग बनाई गई है। ये नक्काशी का है जिसे पत्थरों पर बनाया गया है, जिसे कारीगरों के द्वारा बनाया गया है और जगह-जगह पे इस तरह के बहुत सारे दीवारें बनाई गई हैं, जिसमें कि यहाँ से लेके कम तकरीबन पाँच किलोमीटर तक इसे सजाया गया है। अयोध्या चौराहे से लेकर मंगेशकर चौराहे से लेकर अयोध्या जो मेन हाईवे है वहाँ तक, जो लखनऊ रोड जाती है वहाँ तक पाँच किलोमीटर तक इसी तरह से जो इस तरह से है उस इसी तरह से ठीक सजाया गया है। अलग-अलग मूर्तियाँ बनाई गई हैं, अलग-अलग नक्काशी किया गया है। यहाँ पे ये जो है हनुमान जी की मूर्ति बनाई गई है, जिसे वॉल पेंटिंग भी कहा जा सकता है, और पत्थरों की नक्काशी के द्वारा और जगहों पे बनाया गया है। और दूसरी बात यह है कि जो जिस तरह से यहाँ सजावट हो रही है उसको देखने लायक है। जो आने वाले श्रद्धालु हैं वो देखकर बहुत मनमोहित हो रहे हैं। इस समय हम अयोध्या नगरी है, में हैं। आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ जो चौराहा है वो मंगेशकर चौराहा के नाम से है और मंगेशकर चौराहा बनाया गया है और यहाँ पे सजावटें की गई हैं। इस समय तकरीबन तकरीबन साढ़े ग्यारह बज रहे हैं। साढ़े ग्यारह बजे के बावजूद भी यहाँ की जो जमावड़े हैं, जो भीड़ है, जो आने वाले श्रद्धालु हैं वो लगातार यहाँ पे हैं और लगातार नारे लगा रहे हैं, जय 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 श्री राम के नारे लगा रहे हैं। और दूसरी बात है कि जो यहाँ पे पंडाल बनाए गए हैं और बहुत सारे पंडाल इस तरह से हैं जहाँ राम कथा चल रहा है, लगातार राम कथा चल रही है और राम के बारे में लगातार चर्चाएं की जा रही हैं। और यहाँ पे प्रशासन चुस्त दुरुस्त इसलिए रखा गया है कि कोई किसी तरह का बवाल ना होने पाए। हम इस समय रामनगरी अयोध्या में हैं, जो कि अयोध्या जो ये चौराहा है, मंगेशकर चौराहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह से श्रद्धालु लगातार आ रहे हैं। और मैं बात करने की कोशिश करूंगा कि साढ़े ग्यारह पौने बारह के तकरीबन हो गया, फिर भी अभी पे लोग यहाँ पे मौजूद हैं। मैम
जी, मैं डॉक्टर प्रार्थना शर्मा, आ, मैं अयोध्या की रहने वाली हूँ।
और हम लोग यहाँ पे रोज़ टहलने आते हैं। बहुत ही अच्छा, बहुत दिव्य वातावरण यहाँ पर है, तो मन को बहुत सुकून और बहुत शांति मिलता है।
जो राम मंदिर 22 तारीख को प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है, उसको लेकर आपको के मन में कितनी खुशी है जो कि आज 500 साल बाद इस तरह का हो रहा है और आपको इतनी खुशी हो, हो रही है और किस तरह से आप भावनाओं में बहक रही हैं?
सर आपको मैं बताऊं, जब से ये काम शुरू हुआ है, एक नई जो चेतना है जैसे वो अंदर से जागृत हो गई है। इतनी खुशी होती है, हर समय हम लोग वीडियोज़ देखते रहते हैं, नए नए आप डेवलपमेंट हो रहा है, वो इतना आपको खुशी देती है कि मतलब मोदी सरकार ने इतना अच्छा काम किया है हमारे लिए। तो ये एक अलग ही, वो अलग ही चेतना है, अलग ही <laughs> फीलिंग है, उसको डिस्क्राइब करना बहुत ही मुश्किल है।
देखिए, हंस के बोल रही हैं कि अलग ही चेतना है और अलग ही फीलिंग है। इतनी खुश हैं कि जिसका कोई हद नहीं है। एक हमारे साथ बिटिया है बात करने के लिए, वो मन में बहुत खुशी लेकर खड़ी हुई है। मैं इससे बात करने की कोशिश करता हूँ। क्या नाम?
ये जो प्राण प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा सेरेमनी हो रही है अयोध्या में, ये बहुत ही प्रिविलेज की बात है कि हम अयोध्या वासी हैं, हम यहाँ रह रहे हैं और यहीं पे हम, ये इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी है हमारे लिए कि हम ये देख पा रहे हैं, हमारी आंखों के सामने ऐसा हो रहा है। तो ये बहुत प्रिविलेज की बात है, हम बहुत खुश हैं। यहाँ पे बहुत दिव्य वातावरण है जिसके लिए हम अपनी हम अपनी भावनाओं को शब्दों में पूरी तरीके से बयां नहीं कर सकते, हमें इतनी खुशी हो रही है।
अयोध्या नगरी राममय हो चुकी है। इनका कहने का मतलब है कि अयोध्या नगरी जो है वो राममय हो चुकी है और इतने कड़ाके की ठंड है और इतने कड़ाके के ठंड में भाई साहब आप अभी तक यहाँ पे हैं, क्या कैसा लग रहा है आपको राम मंदिर?
देखिए, हम तो अक्सर परिवार से यहाँ आते रहते हैं, लेकिन आज का वातावरण तो बहुत दिव्य है और सबसे बड़ी बात है कि जो तीर्थयात्री बाहर से आ रहे हैं उनको देखकर मन इतना प्रसन्न हो रहा हमारा, और मैं उनको अपने विशाल हृदय से सबको जो है स्वागत कर रहे हैं।
इनका कहने का मतलब है कि इनका आत्मा और दिल राम राम कह रहा है। और दूसरी बात इन्होंने ये भी कहा कि जो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने, ने इतना बड़ा काम कर दिया है। कैमरामैन रोहित श्रीवास्तव के साथ मैं राशिद अलवी, अयोध्या।